नमस्कार साथियों, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे और आज हम बात करने वाले हैं पीएनएल के बारे में। तो ऑब्जर्व कर रहा था, मेरी टीम आपस में बात कर रही थी बिकॉज़ उन लोगों का रिव्यूज हैं, तो वो कुछ पीएनएल की टर्म्स को लेकर बात कर रहे थे, कंफ्यूज थे कि किसको क्या कहते हैं। तो फिर मैंने सोचा कि उनमें से कुछ जो स्टार्टिंग के जो मेजर में वो कंफ्यूज हैं वो हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। एक्चुअली होता क्या है कि वो बात कर रहे थे अपना ग्रॉस सेल के बारे में, नेट सेल के बारे में, ग्रॉस प्रॉफिट के बारे में, restaurant मार्जिन के बारे में। बेसिकली क्या है ना कि ये सारी टर्म्स जो हैं वो एक restaurant रन करने के लिए, या बोल सकते हैं ये सारी की सारी टर्म्स जो हैं वो एक पीएनएल से रिलेट करती हैं, profit and loss. वो चाहे कोई भी कोई restaurant रन करता हो, अपनी पर्सनल फर्म्स और रन करता हो, कोई शॉप हो सकती है, स्टॉल हो सकता है, outlet, cafe, X Y Z. But क्या है कि ये सारी टर्म्स हर जगह इंप्लीमेंट होती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि पीएनएल में इंप्लीमेंट होती है, कि इससे क्या पता लगता है कि आपकी कंपनी ने, आपके स्टोर ने, आपके restaurant ने, आपके कैफे ने कितना प्रॉफिट किया, कितना मार्जिन किया, कितना डिस्काउंट एंड टैक्सेस दिए। सो बेसिकली बात कर लेते हैं कुछ टर्म्स की। जो सबसे पहले टर्म्स की वो बात कर रहे थे वो था ग्रॉस सेल। अब ग्रॉस सेल क्या होता है? ग्रॉस सेल वो सेल होती है जो आपने मही, पूरे महीने में जो भी पैसा कमाया है, एक से लेकर तीस तक, यानी पूरे महीने में जो भी आपने पैसा कमाया है वो आपका पूरा ग्रॉस सेल होगा। ग्रॉस सेल मतलब जिसमें आपके tax, discount, promos, online discount sale बनती है, यानी कि टोटल सेल, यानी कि आपने टोटल सेल एक महीने में लेके पूरी सेल कितनी की है और उसमें कुछ नहीं घटाया है, तो वो आपका ग्रॉस सेल होता है। अब नेट सेल क्या होता है? नेट सेल होता है कि आपने नेट सेल वो टर्म होती है जब आप ग्रॉस सेल में से, यानी कि आपने जो एक महीने में आपने पूरा जो पैसा कमाया है उसमें से आपने कुछ लोग डिस्काउंट्स भी दिए होंगे, जीएसटी भी ली होगी, प्रोमोज भी लगाए होंगे ऑनलाइन स्विगी जोमेटो पे, तो वो सारी चीजों को हटाने के बाद जो बचता है वो नेट सेल होता है। यानी कि डिस्काउंट्स आपने हटा दिए, आपने प्रोमोज हटा दिए, आपने टैक्सेस हटा दिए, तो वो आपका हो गया सेल। अब इसको थोड़ा सा एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान के चलते हैं मैंने पूरे महीने में जो सेल करी है टोटल, यानी ग्रॉस सेल जो मैंने करी है वो करी है एक हजार रुपए। मेरे टैक्स एंड डिस्काउंट जो है वो है मेरे सौ रुपए, यानी कि एक हजार माइनस सौ इक्वल टू नाइन हंड्रेड, यानी कि नौ सौ रुपए। तो ये मेरा हो गया नेट सेल। नेट सेल है मेरा नौ सौ रुपए। अब बात कर लेते हैं कि इसमें आपका ग्रॉस प्रॉफिट क्या है। ग्रॉस प्रॉफिट वो टर्म होती है जब आपने अपने नेट सेल में से कॉक्स यानी कि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को माइनस कर देते हैं, तब जो कॉस्ट बचती है तो वो आपका बचता है ग्रॉस प्रॉफिट। यानी कि मैंने जो नौ सौ रुपए कमाए हैं वो नौ सौ रुपए कमाने के लिए मैंने कुछ सामान भी खरीदा होगा, एग्जाम्पल मैंने uh, जो नौ सौ रुपए कमाए वो एक चाय बेचने वाली दुकान से कमाए हैं, लेकिन नौ सौ रुपए कमाने के लिए मैंने पचास रुपए, सौ रुपए दूध, दही, पानी, मिट्टी, एक्स वाई जेड जो भी हम यूज करते हैं वो मैंने खरीदा है। तो यानी कि वो मेरा कॉक्स है, रॉ मटेरियल, उसको मैंने माइनस किया। एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मैंने तीन सौ रुपए का मटेरियल खरीदा उस नौ सौ रुपए कमाने के लिए, यानी कि चाय बनाने के लिए। तो मैंने नौ सौ रुपए में से कॉक्स यानी कि तीन सौ रुपए को माइनस कर दूंगा तो मेरे जो बचेंगे छह सौ रुपए, वो छह सौ रुपए मेरा कहलाएगा ग्रॉस प्रॉफिट। समझ रहे हैं आप, ग्रॉस प्रॉफिट कहलाएगा। तो यानी कि मैंने क्या किया अभी तक, मैंने ग्रॉस सेल में से अपना टैक्स एंड डिस्काउंट माइनस किए तो मेरा नेट सेल बचा। नेट सेल में से मैंने अपने कॉक्स को माइनस किया तो मेरा ग्रॉस प्रॉफिट बचा। अब मेरा आता है restaurant मार्जिन। Restaurant मार्जिन क्या होता है, यानी कि restaurant मार्जिन निकालने के लिए हमारी जो ग्रॉस प्रॉफिट है उसमें से लेबर कॉस्ट को माइनस करना होता है। मतलब चाय बनाने के लिए एक इंसान लगा होगा, उस इंसान की एक सैलरी होगी, एक महीने का पे होगा, तो वो जो अमाउंट है, वो पे जो हम कर रहे हैं उसको माइनस करने के बाद जो बचता है वो हमारा restaurant मार्जिन कहलाता है। यानी कि ग्रॉस प्रॉफिट में से माइनस लेबर कॉस्ट, यानी कि उस इंसान की कॉस्ट जो ने चाय बनाई है उसको माइनस करने के बाद जो बचेगा वो हमारा होता है restaurant मार्जिन। अब इसके आगे भी कुछ टर्म्स होती हैं, उनको हम क्या-क्या फॉलो करते हैं, लेकिन जरूरी है कि आपकी स्टार्टिंग की जो फोर टर्म्स हैं अगर आप वो कंटिन्यू कर लेते हैं, अगर आप सीख लेते हैं तो आगे की टर्म्स सीखने में बहुत इजीली और आराम से हो जाती है। एक बार दोबारा हम रिव्यू कर लेते हैं हमने क्या सीखा है। हमने सीखा है कि ग्रॉस सेल आपकी क्या होती है, यानी कि टोटल सेल जिसमें टैक्स एंड डिस्काउंट्स एडिट होते हैं। उसके बाद हम उसमें से माइनस करते हैं टैक्स एंड डिस्काउंट्स, तो आपकी बचती है नेट सेल। नेट सेल में से माइनस करते हैं कॉक्स, तो कॉक्स में बचने के बाद आपका बचता है ग्रॉस प्रॉफिट। ग्रॉस प्रॉफिट में से माइनस करते हैं लेबर कॉस्ट, तो आपका बचता है restaurant मार्जिन। एग्जाम्पल से हमने सोच समझा, ग्रॉस सेल हमारा एक हजार रुपए था, टैक्स एंड डिस्काउंट हमारे सौ रुपए थे, हमने माइनस किया तो हमारा नेट सेल बचा कितना, नौ सौ रुपए। अब नौ सौ रुपए में से हमने माइनस किया कॉक्स तीन सौ रुपए की जो हमने रॉ मटेरियल खरीदा है, तब जो बचा हमारे पास छह सौ रुपए, वो हमारा बचा और ग्रॉस प्रॉफिट। अब ग्रॉस प्रॉफिट में से मैंने तीन सौ रुपए लेबर कॉस्ट निकाल दी, तो मेरा जो बचा restaurant मार्जिन वो तीन सौ रुपए restaurant मार्जिन बचा। तो ये हमारी फोर टर्म्स थी। उम्मीद है कि आपको थोड़ा समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आता है तो please comment in below, will explain later on और will make another video. If you need anything please do and comment and subscribe my channel and hit bell icon, and thank you so much for support.